आपके पास जो फ्लावर प्लांट एक साल से कम उम्र की है, उस फ्लावर प्लांट की अगर लीफ अच्छे है तो अभी आप लीफ रख लीजिए। अगर लीफ ख़राब हो गए हैं या ड्राई हो गए या झड़ गए तो आपको पूरा लीफ रिमूव कर लेना है। देखिए, मेरे फ्लावर प्लांट की कुछ लीफ झड़ चुके हैं और कुछ लीफ ख़राब भी है और कुछ लीफ येलो होके झड़ते जा रहा है। तो अभी हम ये फ्लावर प्लांट की लीफ अलग कर देंगे। November month में आप लोग छोटे छोटे रोज़ फ्लावर प्लांट की care कैसे करेंगे, प्रूनिंग, ट्रिमिंग सब कुछ बताएंगे। ये फ्लावर प्लांट की सीरीज आप लोगों को मैंने बहुत पहले से दे के आए हैं और इसका अभी भी एक साल कंप्लीट नहीं हुआ है। लास्ट जनवरी से मैंने चालू किया था, दिसंबर तक वन ईयर कंप्लीट हो जाएगा। उसी सीरीज का ही ये फ्लावर प्लांट है। और एक फ्लावर प्लांट दिखाते हैं। ये देखिए, इसमें तो ऑलमोस्ट लीफ झड़ चुके हैं और न्यू न्यू लीफ फिर से आना स्टार्ट हो गए। तो ऐसे अगर न्यू लीफ या न्यू ब्रांचेस आ रहा है तो वो कंडीशन में आप आपकी फ्लावर प्लांट की न्यू लीफ को रिमूव नहीं करेंगे, कट नहीं करेंगे, न्यू ब्रांचेस को कट नहीं करना है, इस बात को ध्यान रखना। अभी क्या करना है वो मैं सब चीज़ डिस्कस करेंगे और बताएंगे आप लोगों को, करके बताएंगे। साथ में fertilizer आप क्या देंगे, कब देंगे, कैसे देंगे, सब कुछ एक ही video में शेयर करूंगा। काइंडली पेशेंस रख के पूरा video आप लोग देखिएगा। ये फ्लावर प्लांट की जो लीफ है पूरे ख़राब हो चुके हैं, तो इसके लीफ मैं अलग कर दूंगा। देखिए, जितनी भी लीफ है कोई एक सीजर लेंगे या कटर से आप अलग कर लीजिए। ऐसे करके पूरे लीफ को आपको अलग कर देना है। हो सकते हैं आपके पास जो फ्लावर प्लांट है उसके लीफ काफ़ी अच्छे हैं और इससे भी अच्छे ग्रोथ होंगे आपकी फ्लावर प्लांट की। ऐसे करके पूरे लीफ मैं अलग कर लेता हूँ। देखिए, ये फ्लावर प्लांट की जितनी भी ख़राब लीफ थे पूरे लीफ हमने अलग कर दिए हैं। ये देखिए, इसके बाद हमको क्या करना है, ये जो न्यू न्यू लीफ है, न्यू न्यू ब्रांचेस आ रहा है, इसको हमको अलग नहीं करना है। और ये जो पत्ते हैं ये पत्ते अच्छे हैं, इसलिए इसको हमने अलग नहीं किए। इसको सिर्फ ट्रिमिंग करेंगे। ट्रिमिंग यानी कि इतनी सी कट करेंगे। देखिए, ऊपर से इतना कट करेंगे, इससे ज़्यादा कट नहीं करेंगे, ओनली फॉर ट्रिमिंग। छोटे प्लांट है ये, न्यू प्लांट है, न्यू प्लांट होने के कारण इसको सिर्फ ट्रिमिंग किया जाएगा, प्रूनिंग नहीं किया जाएगा।
ये देखिए, हल्का छटाई किया जाएगा इसको, सिर्फ इससे ज़्यादा नहीं छटाई किया जाएगा। इसकी प्रूनिंग नेक्स्ट ईयर होगा। ये हल्के हल्के हम काट देंगे तो क्या होगा, इसमें से फिर से न्यू न्यू ब्रांचेस आना स्टार्ट हो जाएंगे और अच्छे अच्छे ब्रांचेस आएंगे। जितनी ब्रांचेस है पूरे ब्रांच को आपको ट्रिम करना है, हल्की हल्की ट्रिम करेंगे। आप अगर ट्रिम नहीं करेंगे, इसको ऐसे ही छोड़ देंगे तो यहाँ से ब्रांचेस लेट आएंगे, इस बात को ध्यान रखिएगा। ये देखिए, ट्रिम करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर कोई भी ब्रांचेस ऐसे लागे ये अननेसेसरी है, उसको आपको कट कर देना है। ये देखिए, ये अननेसेसरी है, इसको हम कट कर देंगे। ऐसे करके पूरे ब्रांच को धीरे धीरे करके आपको ट्रिम कर देना है। इसमें से इसके बाद जितने भी ब्रांचेस आएंगे पूरे ब्रांचेस अच्छा आएगा और हेल्दी आएंगे। इसके बाद मैं fertilizer भी शेयर करूंगा आप लोगों को। पूरे फ्लावर प्लांट को मैंने ट्रिमिंग कर दिए हैं। ट्रिम करने के बाद एक जगह पर देखिए फ्लावर खिला हुआ है, तो ये फ्लावर अभी हमको नहीं चाहिए है। और इसके ठीक नीचे से देखिए ब्रांचेस आ रहा है, एक नोट्स को भी मैं कट कर दूंगा। ये देखिए एक नोट्स रहेंगे यहाँ से, एक दो तीन चार पाँच, कम से कम पाँच ब्रांचेस आएंगे। और ये लीफ अच्छे हैं, मैंने छोड़ दिए हैं। इसके बाद ये फ्लावर प्लांट से अभी आप अगर फ्लावर नहीं लेना चाहेंगे तो इस जगह पर देखिए चार फ्लावर खिलेंगे। तो ये चार फ्लावर जिस टाइम कलर देखे उस टाइम उसको डिसबर्ट कर दीजिए। तो ये जो छोटे छोटे ब्रांचेस है ये थोड़ा सा और बड़े हो जाएंगे ब्रांचेस, उस टाइम इसमें से और भी ब्रांचेस आएंगे और आपको अच्छा रिजल्ट मिलेगा। बाकी ओवरऑल जितनी ब्रांचेस है सब ब्रांचेस में से अभी न्यू न्यू ब्रांचेस आएंगे और एक साथ आपको फ्लावर देखने को मिलेगा ये फ्लावर प्लांट में। सेकंड जो फ्लावर प्लांट है देखिए, इसकी भी हमको ट्रिमिंग करना है। इसमें लीफ पूरे अच्छे हैं, सिर्फ ट्रिमिंग करना है। चलिए हम ट्रिम करते हैं। देखिए ये फ्लावर प्लांट को भी मैंने ट्रिमिंग कर दिए, जितनी भी डेड हेडिंग था पूरे अलग कर दिए और पूरे टिप्स में मैंने ट्रिमिंग कर दिए। आप इसके ऊपर हो सके तो आप फंजीसाइड की पेस्ट लगा दीजिए, आपके पास दो चार दस प्लांट होंगे तो, और अगर ज़्यादा प्लांट है तो काइंडली आप फंजीसाइड की स्प्रे कर दीजिए, क्योंकि पूरे टिप्स में फंजीसाइड की पेस्ट लगा पाना बहुत ही कठिन काम है। ज़्यादा प्लांट होंगे तो बिल्कुल भी नहीं लगा सकते।
तो आपको फंजीसाइड एक बार अभी स्प्रे कर देना है। मैं भी फंजीसाइड ही स्प्रे करता हूँ, मैं टिप्स में फंजीसाइड की पेस्ट नहीं लगा सकते क्योंकि मेरे पास प्लांट बहुत ज़्यादा है। इसके बाद fertilizer क्या देना है वो मैं आप लोगों को बता देता हूँ। ये फ्लावर प्लांट में अभी लीफ नहीं है, है भी तो बहुत ही कम है। देखिए इसमें बहुत ही ज़्यादा कम है, तो हमको सबसे पहले तो ये सॉयल को ड्राई करना है। It means ये सॉयल जब तक ड्राई नहीं होंगे तब तक इसमें हम वाटरिंग नहीं करेंगे, पानी नहीं देंगे, इस बात को ध्यान रखें। अभी सॉयल देखिए मॉइस्ट है, ये देखिए, तो अभी हमको बिल्कुल भी पानी नहीं देना है। सेकेंड प्लांट में क्या है, कुछ लीफ ज़्यादा है तो उसमें हम 200 ml पानी डाल देंगे, सिर्फ 200 ml देंगे, इससे ज़्यादा नहीं देंगे। इस बात को ध्यान रखिएगा। दो से तीन बार आप आपके फ्लावर प्लांट के ऊपर पानी की स्प्रे करें। जितनी ज़्यादा स्प्रे करेंगे उतने ज़्यादा आपके फ्लावर प्लांट में ब्रांचेस निकलेगा। It means जितने ज़्यादा मतलब ऐसा नहीं एक लीटर पानी एक ही फ्लावर प्लांट के ऊपर स्प्रे कर दो, तब जाके आपके सॉइल गीली हो जाएंगे और आपको अच्छा रिजल्ट नहीं मिलेगा। फ्रीक्वेंटली स्प्रे करें, दो बार, तीन बार, चार बार, पाँच बार, जितनी बार कर पाएंगे उतनी ज़्यादा ब्रांचेस निकलेगा। मैं ऑलमोस्ट दो बार स्प्रे कर पाता हूँ, मेरे पास इतना टाइम नहीं रहते तो हम सिर्फ दो बार ही स्प्रे करते हैं। आप तीन बार करिए, चार बार करिए, आपको अच्छा रिजल्ट मिलेगा। फीडिंग अभी हम एक हफ्ता तक कोई भी फीडिंग ये फ्लावर प्लांट में नहीं देंगे, लेकिन जिस फ्लावर प्लांट में अभी लीफ ज़्यादा है इसको अभी हम फीडिंग दे सकते हैं। तो इसमें हम फीडिंग क्या देंगे, तब भी ये फ्लावर प्लांट को कम से कम पाँच दिन तक कोई फीडिंग नहीं देंगे। पाँच से लेके दस दिन तक आप अगर फीडिंग नहीं भी देंगे तब भी चलेगा। आपने इससे पहले एक दिन या दो दिन पहले तक आपके रोज़ फ्लावर प्लांट की सॉइल में जो फीडिंग दिए हैं वो फीडिंग हमारे फ्लावर प्लांट क्या करते हैं, स्टोर करके रख लेते हैं। वो फीडिंग धीरे धीरे करके ये रिलीज़ करते हैं। तो हम क्या करेंगे, जब भी ये नोड एक्टिव होगा या नोड्स देखने को मिलेंगे, सभी ब्रांच पे नोड एक्टिव हो चुके हैं, आने लगे हैं, उस टाइम से भी आप अगर फीडिंग चालू करेंगे तब भी चलेगा। सात से लेके आठ दिन तक आप फीडिंग ना दे तब भी चलेंगे। आपके पास दो चार पाँच प्लांट हैं तो एक साथ फीडिंग दीजिए। फीडिंग के लिए आपको क्या करना है, Humic acid वन ग्राम और वन ग्राम एन पी के बारह इकसठ जीरो एक लीटर पानी में मिलाना है दोनों को, और हफ्ते में एक बार सॉइल में दीजिए ढाई सौ एम एल करके, इससे ज़्यादा नहीं देंगे। It means at first जो फीडिंग होंगे वो फीडिंग आपको zero point two five gram N P K बारह इकसठ जीरो आएंगे। ठीक दो दिन बाद इस डोज को थोड़ा सा बढ़ाएंगे। कैसे बढ़ाएंगे, आप सॉइल के ऊपर आधा ग्राम करके एन पी के बारह इकसठ जीरो डाल दीजिए, सॉइल के ऊपर डालिए। और Humic acid एक ग्राम एक लीटर पानी में मिलाएं और जितना पानी की ज़रूरत है दो सौ तीन सौ एम एल उतना पानी इसमें डाल दीजिए, सॉइल में डाल दीजिए, चल जाएगा। ऐसे करके एक हफ़्ता चलाइए। एक हफ़्ता बाद एन पी के बारह इकसठ जीरो आप देंगे पौन ग्राम, आधा ग्राम से थोड़ा सा ज़्यादा। उसके एक हफ़्ता बाद देंगे एक ग्राम करके। ऐसे करके धीरे धीरे करके एन पी के बारह इकसठ जीरो की डोज बढ़ाएंगे और पानी की डोज भी थोड़ी थोड़ी करके बढ़ाते रहेंगे। इस बात को आपको ध्यान रखना है। बाकी फीडिंग आपके पास अगर Green Garden की special mix fertilizer one is to two is to two है तो अभी दो दिन अंतर से आधा ग्राम करके देंगे एक हफ्ता, एक हफ्ता बाद से पौन ग्राम करके देंगे एक हफ्ता, हो जाएगा दो हफ्ता। उसके बाद एक ग्राम करके देंगे, ठीक दो दिन अंतर से चलेंगे ये fertilizer. अगर आपके पास N P K one is to two is to two अगर Green Garden की fertilizer नहीं है तो वो कंडीशन में आप एक दिन अभी आधा ग्राम N P K nineteen nineteen nineteen, एक दिन एन पी के तेरह जीरो पैंतालीस, ये दोनों fertilizer देंगे। बारह इकसठ जीरो Humic acid के साथ तो कंटिन्यू चलेंगे। बारह इकसठ जीरो Humic acid के साथ कंटिन्यू चलता रहेगा। एक बार एन पी के नाइनटीन नाइनटीन नाइनटीन, एक बार तेरह जीरो पैंतालीस, ये आप कंटिन्यू करें तब भी आपको अच्छा रिजल्ट मिलेंगे। और एक बात ध्यान रखिएगा, पाँच दिन अंतर से Confidor वन एम एल एक लीटर पानी में मिला के स्प्रे करेंगे दो बार, आज एक बार, ठीक पाँच दिन बाद एक बार। उसके बाद हफ्ते में एक बार Confidor आपको स्प्रे करना है one M L per litre water. Fungicide आप दस दिन या पंद्रह दिन अंतर से एक बार स्प्रे करें चलेगा, फंजीसाइड बहुत ज़्यादा की ज़रूरत नहीं है। Micronutrient किस टाइम देंगे? जिस टाइम लीफ होगा, जैसे कि ये फ्लावर प्लांट में लीफ है, इसको अभी मल्टीपल Micronutrient स्प्रे करें जो है आपके पास। इसमें जिस टाइम लीफ आने लगेंगे उस टाइम मल्टीपल Micronutrient हम स्प्रे करेंगे, उससे पहले नहीं करेंगे। अभी पीजीआर की ज़रूरत नहीं है। पीजीआर miraculan super Sonata इसके ऊपर हम स्प्रे करेंगे क्योंकि इसमें अभी लीफ है तो इसके ऊपर स्प्रे करेंगे। जिसमें अभी लीफ नहीं है इसके ऊपर अभी स्प्रे करने की कोई ज़रूरत नहीं है। जिस टाइम लीफ आएंगे उस टाइम इसके ऊपर भी स्प्रे करें। ऐसे करके अभी आप care करें, आपको अच्छा रिजल्ट मिलेंगे। और जो लीफ हमने कट कर दिए है, देखिए ये लीफ की डंडी धीरे धीरे करके येलो होके झड़ जाएगा, आपको घबराने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। कोई भी क्वेरी है दोस्तों आप लोग कमेंट्स बॉक्स में जाके कमेंट्स कीजिए, आप लोगों को पूरा कमेंट्स की आंसरिंग किया जाएगा। उम्मीद करता हूँ आप लोगों को मेरा video पसंद आया। अगर पसंद आए लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब जरूर करें, साथ में बेल आइकन को प्रेस करें। Thanks for watching.